Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन नेवी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी की गई है enrolment for apprenticeship training in designated trade at Naval Ship Repair Yard में, जिसके लिए फ्रेंड्स आप अप्लाई कर सकते हैं। क्या-क्या जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी, क्या-क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं और कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, इस सभी डिटेल्स के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। साथ में फ्रेंड्स आप यहाँ पर इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन की जो डिटेल्स है वो आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं Jobrasta डॉट कॉम पर। वहाँ पर आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाएंगी। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड किया गया है। बात करते हैं अब इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। आपसे स्टार्टिंग में कहा गया है application are invited from ITI qualified Indian citizen. तो आईटीआई क्वालिफाइड होना आपका ज़रूरी है, भारतीय नागरिक इसमें आवेदन कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल दोनों ही एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। और ये फ्रेंड जो नोटिफिकेशन है ये एनरोलमेंट के लिए है, अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए। अब जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है ये आपके Naval Ship Repair Yard Karwar और Naval Aircraft Yard Goa में होने वाली है। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो वैकेंसीज है उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर दी गई हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो आपके Naval Ship Repair Yard Karwar है इसके अंदर जो वैकेंसीज हैं ये आपकी वन ईयर ट्रेनिंग आपकी रहेगी। अब यहाँ पर देखिए अप्रेंटिसशिप ट्रेड आपको दी गई है, एलिजिबल आईटीआई ट्रेड आपको दी गई है और यहाँ पर आपको टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखने को मिल जाती हैं। तो कारपेंटर में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए, इलेक्ट्रीशियन में, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में और फीटर में। इसके अलावा आईटीआई आपके पास information and communication technology maintenance में या information technology and electronic system maintenance में, या आपके पास friends broad based basic training होनी चाहिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर में, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में instrument mechanic, machinist, mechanic diesel, mechanic machine tool maintenance जो कि एमएमटीएम कहते हैं, मैकेनिक मोटर व्हीकल में, mechanic refrigeration and AC, painter, plumber, sheet metal worker और स्विंग टेक्नोलॉजी या ड्रेस मेकिंग में और वेल्डर में, इनमें फ्रेंड्स आपकी आईटीआई होनी चाहिए। और ये फ्रेंड्स जो पोस्ट है ये आपकी वन ईयर के आपके यहाँ पर अप्रेंटिसशिप के लिए हैं। दो ईयर की जो ट्रेनिंग है उसमें फ्रेंड्स रीगर और आपके शिप राइट सीटर स्टील के लिए फ्रेंड्स इसमें आपकी यहाँ पर देखिए दो साल की ट्रेनिंग रहेगी। और ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो रीगर की है ये फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है, मतलब यहाँ पर आपका आईटीआई रिक्वायर्ड नहीं रहता। वैकेंसीज जो फ्रेंड्स आपकी यहाँ पर रहेंगी Naval Aircraft Yard में, इसमें फ्रेंड्स टोटल तीस वैकेंसीज आपकी यहाँ पर हैं, जिसमें आपके पास जो एलिजिबल आईटीआई है ये कारपेंटर, आपके computer operator and program assistant, electrician, electronic mechanic, mechanic consumer electronic appliance या टेक्नीशियन पावर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम या मैकेनिक इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स में आपके पास होनी चाहिए या फीटर में होनी चाहिए। इसके अलावा information and communication technology system maintenance में या information technology and electronic system maintenance में या ब्रॉड बेस्ड बेसिक ट्रेनिंग आपकी होनी चाहिए। इसके अलावा instrument mechanic, machinist, plumber, painter, sheet metal worker और वेल्डर में आपके पास यहाँ पर आईटीआई होनी चाहिए। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो शॉर्ट फॉर्म यूज़ की गई है उनके बारे में आपको यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद आपको नीचे एलिजिबिलिटी कंडीशंस दी गई हैं। अब यहाँ पर देखिए एसएससी टेंथ में 50% मार्क्स आपके यहाँ पर होने ज़रूरी हैं। इसके अलावा आईटीआई जो एनसीवीटी या एससीवीटी, आपने जो भी यहाँ से आईटीआई की हुई है, चाहे वो एनसीवीटी अप्रूव्ड है या वो आपके एससीवीटी अप्रूव्ड है, वो फ्रेंड्स पैंसठ परसेंट एग्रेड आपकी यहाँ पर होनी चाहिए अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो रिमार्क है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद देखिए एज क्राइटेरिया की बात करते हैं तो 14 साल मिनिमम एज होनी चाहिए और 21 साल मैक्सिमम एज, और ये आपके काउंट होगी 15 अप्रैल 2024 को। इसका मतलब यहाँ पर क्या है कि बॉर्न बिटवीन 15 अप्रैल 2023, 2003 और 14 अप्रैल 2010, इन दोनों डेटों के बीच में आपका जन्म होना यहाँ पर ज़रूरी है। इसके बाद फ्रेंड्स फिजिकल स्टैंडर्ड आपको बताया गया है, तो जो हाइट है वो 150 सेंटीमीटर आपकी होनी चाहिए और जो वेट है वो 45 किलोग्राम से कम नहीं होना चाहिए। चेस्ट का जो फुलाव है वो कम से कम 5 सेंटीमीटर का होना ज़रूरी है। आई साइट बताई गई है जो कि six by six to six by nine आपकी यहाँ पर रहेगी। इसके बाद प्रीवियस ट्रेनिंग आपको बताई गई है, तो ये वन टाइम अपॉर्चुनिटी होती है। अगर आपने पहले कभी अप्रेंटिसशिप की हुई है तो आप इसमें एलिजिबल नहीं होंगे। अब चाहे आपने गवर्नमेंट, पीएसयू या फ्रेंड्स आपने पब्लिक सेक्टर या प्राइवेट इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशन से की है, ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। अगर आपने एक बार अप्रेंटिसशिप कर ली है तो आप मल्टीपल बार टाइम आप यहाँ पर जो है अप्रेंटिसशिप नहीं कर सकते, ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। इसके बाद रिजर्वेशन एससी एसटी कैंडिडेट को यहाँ पर मिल जाता है, ओबीसी कैंडिडेट को यहाँ पर मिल जाता है, पीएच कैंडिडेट को मिल जाता है। इसके बाद मिलता है आपको स्टीपेंड। स्टीपेंड क्या है तो फ्रेंड्स ये है आपका भत्ता। अब यहाँ पर फ्रेंड्स क्योंकि अप्रेंटिसशिप एक ट्रेनिंग है तो ट्रेनिंग में आपको कोई भी सैलरी नहीं मिलती है, ओनली एक भत्ता मिलता है। अब जैसे फ्रेशर जो रीगर की जो कैटेगरी है, इसमें ट्रेनिंग पीरियड देखिए एक से तीन मंथ का जो ट्रेनिंग पीरियड है उसमें पच्चीस सौ रुपये, चार से बारह मंथ में पाँच हज़ार रुपये और तेरह से चौबीस मंथ में आपको पचपन सौ रुपये स्टीपेंड मिलेगा। एक साल का जो आईटीआई सर्टिफिकेट होल्डर है उनके लिए एक से बारह मतलब एक साल के लिए सत्तर सौ रुपये मिलेगा और दो साल के आईटीआई सर्टिफिकेट होल्डर को पहले साल से जो आपको यहाँ पर मिलेगा वो आठ हज़ार पचास रुपये भत्ता यहाँ पर मिलने वाला है। कैसे अप्लाई कर सकते हैं तो इसके लिए आपको रजिस्टर करना होगा online apprenticeship India dot gov dot in पर। इसका फ्रेंड जो प्रोसेस है apprenticeship India dot gov dot in पर रजिस्ट्रेशन करने का, मतलब कैसे आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन अपना कर सकते हैं, तो इसकी जानकारी फ्रेंड्स मैंने Jobrasta डॉट कॉम पर आपको प्रोवाइड की गई है, या फ्रेंड्स आप A24 KNOWLEDGE पर सर्च करेंगे अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस तो आपको वीडियो भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको पहले लॉगिन करना होगा, लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर डिटेल्स को फिल करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो फॉर्म है उसको सबमिट कर देंगे, जिससे आपका अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है और आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के कंप्लीट होने के बाद आपको प्रिंट आउट लेना है वेब पोर्टल का, जो कि कैंडिडेट प्रोफाइल के साथ आपको फ्रेंड्स स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के साथ इस इस एड्रेस पर आपको सेंड कर देना होगा। अब यहाँ पर देखिए पब्लिकेशन जो है वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर रोजगार समाचार में जब भी आपका ये अपडेट आएगा उसके बाद से ही वैलिड माना जाएगा। तो अभी फ्रेंड्स नेक्स्ट वीक हो सकता है ये आपका जारी हो जाए, जैसे ही जारी होगा तो आपको जो एग्जैक्ट डेट है वो आपको मेंशन कर दी जाएगी। आपके फ्रेंड्स फॉर्म के साथ आपको मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट, आईटीआई की marksheet, category certificate, Aadhaar card, disability certificate, ये सब आपको सेंड करने होंगे। यहाँ पर है अंडरटेकिंग, तो आपको यहाँ पर अंडरटेकिंग देनी होगी। आई के बाद आप नाम लिखेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको signature, name, Aadhaar card number, place और डेट आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। सिलेक्शन क्या होगा तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो प्राइमरी सिलेक्शन है ये फ्रेंड्स आपके मैट्रिक और आईटीआई एग्जाम के बेसिस पर होगा और जो आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी उसके बेसिस पर आपको रिटन एग्जाम का जो शेड्यूल है वो आपको जारी कर दिया जाएगा। और यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो होंगे उनके ही रिटन एग्जाम के शेड्यूल के लिए आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड की जाएगी, जो कि जनवरी 2024 में होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको नीचे कहा गया है कि जो यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन है उसकी जानकारी आपको मेल आईडी पर दी जाएगी। Written exam friends objective type होगा, मैथमेटिक्स के फ्रेंड्स 20 क्वेश्चन होंगे, जनरल साइंस के भी 20 और जनरल नॉलेज के 10 क्वेश्चन होंगे। हर एक क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पर वन एंड हाफ मार्क्स यहाँ पर कैरी करेगा और एक घंटे का ड्यूरेशन आपका होगा और कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। Question paper English and Hindi दोनों ही लैंग्वेज में आपको अवेलेबल होगा और एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी रिटन एग्जाम के बेसिस पर। इसके बाद जो ज्वाइनिंग लेटर आपका यहाँ पर जो जारी होगा वो रजिस्टर मेल आईडी पर आपको सेंड किया जाएगा और दो सेपरेट मेरिट लिस्ट तैयार की जाएंगी, जिसमें फ्रेंड्स आपका एक तो शिप रिपेयर यार्ड है और एक आपका एयरक्राफ्ट यार्ड है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे आपको कुछ और इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद जो ट्रेनिंग या अप्रेंटिसशिप है ये फ्रेंड्स आपके जो 15 अप्रैल 2024 है तब से आपकी स्टार्ट हो जाएगी। हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं और किस वजह से आपका फॉर्म रद्द हो सकता है उसकी जानकारी आपको दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, आपको यहाँ पर सारी जानकारी देखने को मिल जाती है। तो मैंने आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है, कैसे आप यहाँ पर इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपका क्या नोटिफिकेशन है, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन है, वो सब मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.